बिहारी में आपने व्याख्या में पढ़ा, आपको मेरी बहुबाता की व्याख्या बताई, शीश मुकुट कतिकांचनी, सोवत ओडे पीत पट। अब आगे जो वर्णन करें भक्ति के अर्थ में, जो राधा संप्रदाय का प्रभाव बिहारी पर रहा, जो मंगलाचरण पर रहा, उसके बारे में कह रहे हैं कि तजी तीरथ हरि राधिका, तन द्युति करी अनुराग, जीह ब्रज के लिए निकुंज मग, पग पग हो तू प्रयाग। पग पग हो तू प्रयाग। प्रयाग होता है पग पग पर कि अनुराग करो और प्रयाग है। कवि कह रहा है राधा और कृष्ण की युगल मूर्ति, राधा और कृष्ण के ध्यान पर कवि ने कहा है कि उनका ध्यान करें, उनकी उपासना करें, उनकी प्रार्थना करें, तो आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है। तजी तीर्थ, तीर्थ को त्याग करके अगर तुम राधा और कृष्ण का ध्यान करोगे, तीर्थ को त्याग दो। मन को संबोधित करते हुए कह रहा है बिहारी, बहुत ही सुंदर भक्ति में डूबा हुआ, भक्ति में दोहा है कि हे मन, तू तीर्थ स्थानों का भ्रमण करना छोड़ दे, तीर्थ स्थानों में जाना छोड़ दे। तुम्हारे लिए तो तीर्थ क्या है? राधा और कृष्ण, हरि राधिका, कृष्ण और राधा ही के जो शरीर है, उनका जो स्वरूप है, उनकी जो छवि है, वही तीर्थों के समान है। अर्थात तू उनके ही दर्शन कर, उनकी छवि में उनका ही ध्यान लगा, उनकी ही प्रार्थना कर। अर्थात दोनों के चरणों का ध्यान करोगे, युगल चरणों का, युगल का मतलब दोनों संयुक्त, राधा और कृष्ण के चरणों का ध्यान करोगे। युगल स्वरूप कहते हैं, युगल स्वरूप के कहते ही क्या आएगा? युगल मतलब दोनों का, दोनों कौन? राधा और कृष्ण। राधा और कृष्ण के रूप का ध्यान लगाओगे, उनके चरणों का ध्यान करोगे तो क्या होगा तुम्हारे लिए? जिनी करी अनुरागी, अनुराग कर, प्रेम कर। और फिर कहा है कि जिहि ब्रज के लिए कुंज मग, पग पग हो तु प्रयाग। पग पग पर <clears throat> उन्हीं के चरण चिन्हों से ब्रज के पग पग पर, तथा जहां उन्होंने क्रीड़ाएं की है, जहां उन्होंने रासलीलाएं की है, जहां राधा और कृष्ण की बाल क्रीड़ाएं हैं, वो क्या है? पग पग पर मानो क्या है? प्रयाग है। प्रयाग जैसे पवित्र तीर्थ है। तीर्थों में तीर्थराज का है किसको? अगर हम कहें कि तीर्थराज है तो वो है प्रयाग। अब प्रयाग कहाँ है?
प्रयाग किसको कहते हैं, कहाँ पर स्थित है? अब आज भी जिसका नाम पहले इलाहाबाद था, अब प्रयागराज हो गया, नाम बदल दिया। और ये क्यों प्रसिद्ध है? जहाँ गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम होता है, कुंभ का मेला लगता है, सबसे बड़ा कुंभ का महाकुंभ प्रयाग में सबसे बड़ा मेला होता है। और वो तीर्थों के राजा है, तो कहा है तीर्थों में जाने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप राधा और कृष्ण का ध्यान करेंगे, उनके चरणों का ध्यान करेंगे और ब्रज में जाएंगे, ब्रज की भूमि पर रहेंगे, मथुरा जाएंगे, गोकुल में जाएंगे जहां कृष्ण ने लीलाएं की है, वृंदावन में जाएंगे, तो वो पग पग पर तीर्थ है। पग पर अनेक कीड़ा कुंजों के स्थान पर प्रयाग जैसे पवित्र तीर्थ बन गए हैं। अर्थात जहां कृष्ण ने, वही बात आपने पिछली कक्षा में रसखान को पढ़ा, रसखान ने भी वर्णन किया है। या उन्होंने रसखान ने कहा है ना कि तीनों पुर के राज उस लकुटी और कमरिया पर वारों। और रसखान ने तो यह ये भी कहा है, मानस हो तो वही रसखान बसों ब्रज गोकुल गांव की ग्वारन। तो रसखान ने कहा है कि मैं कब इन आंखों से वन बाग तड़ाग आदि को देखूंगा। और ये सारी बातें बिहारी ने भी कही है। बिहारी ने एक दोहे में कह दी, जहां रसखान ने पूरे अपने सवैये में कही, बिहारी ने एक दोहे में सारी बातें कह दी। रसखान ने भी कहा है, रसखान भी यही कहता है कि कृष्ण की जो है कि या लकुटी अरु कमरिया पर राज तिहु पुर को तजी डारों, आठों सिद्धि न हो निधि को सुखनंद की गाय चराए बसारों। रसखान कहते हैं ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारों, ब्रज के वो बन बाग तड़ाग कब निहारोगे, कब देखेंगे। यही बात यहाँ कही है कि राधा और कृष्ण का जो है स्वरूप प्रयाग के समान वो पवित्र कब मैं इन आंखों से देखूंगा, युगल रूप का दर्शन कब करूंगा। जो युगल स्वरूप है, राधा और कृष्ण का स्वरूप है, उसका स्वरूप को मैं कब निहारूंगा। इससे ये सिद्ध होता है कि राधा संप्रदाय का प्रभाव से कभी अलग नहीं है। कृष्ण का तो है, लेकिन राधा संप्रदाय का, राधा कृष्ण के बिना, राधा के बिना कृष्ण आधा है कहा भी गया है, राधे के बिना कृष्ण आधे। यही बात यहाँ कही है कि दोनों की मैं कब उन चरणों में, अगर चरणों को देखेंगे, चरणों के दर्शन होंगे, राधा कृष्ण के चरणों के दर्शन हो जाएँगे तो मानो त्रिवेणी के प्रयागराज के दर्शन हो गए, तीर्थों का जो राजा है उनके दर्शन हो गए। उनके चरणों में प्रार्थना करने से, ध्यान करने से, वंदना करने से जीवन के सारे पाप दूर हो जाएँगे। जितने पाप है वो सारे के सारे दूर हो जाएँगे और जीवन से जो भवसागर है उससे मुक्ति को प्राप्त होंगे। यह बात उसमें कही है। अनुप्रास अलंकार है, श्लेष है, पुनरुक्ति भी अलंकार है पग पग पर। तो कवि ने बहुत ही सुंदर ढंग से इसका वर्णन किया है। अब आगे जो वर्णन करता है, अदर धरत हरि के परत ओठ दीठ पट ज्योति, हरित बाँस की बांसुरी इंद्र धनुष रंग होती। मुरली का वर्णन करते हुए जब कृष्ण मुरली बजाते हैं, बहुत ही इसका सुंदर वर्णन करिया कृष्ण के। इसमें कृष्ण की वंशी वादन का मोहक रूप किसके समान बताया? इंद्रधनुष के समान। अब कहते हैं अदर धरत हरि के परत ओठ डीठ पट ज्योति। नायिका जो है वो कहती है, नायिका बंशी वादन के समय कृष्ण को देख लेती है, कृष्ण के स्वरूप को देखती है और उसका वर्णन करती है। वो कहती है कि उनकी छवि उस समय की कांति देखकर कहती है कि जैसे ही वे कन्हैया कृष्ण अपने अधरों पर बंसी रखते हैं, उसी समय उनके अधर दृष्टि और पीतांबर की परछाई उस हरे रंग की बांसुरी पर इस प्रकार पड़ती है कि उनकी बंसी इंद्रधनुष के समान सात रंगों में, इंद्रधनुष जो होता है उसमें सात रंग होते हैं, बड़े ही मन को मोहित करते हैं। बारिश होती है आकाश में, जब बारिश के बीच में सात रंगों का एक धनुष के समान दिखाई देता है तो वो कहते हैं इंद्र का धनुष है। और वो बंसी भी उसी प्रकार दिखाई देते हैं, लाल होठ है, बंसी है, कृष्ण का सांवला रंग है, पीताम्बर पहने हुए हैं। तो वो सात प्रकार से वस्त्रों का, जैसे मान लो बंसी का रंग कैसा है, हरा, होठ कैसे है, लाल, अधर धरत हरि के पर अधर कहते हैं होठों को लाल है। दृष्टि जब पड़ती है आंखों की तो वो भी है, और पीला पीताम्बर पहने हुए सफेद लाल श्याम रंग सारे मिलकर के मानो इंद्रधनुष के समान बंसी दिखाई दे रही है। अब आगे जो कहा है फिर भक्ति में कहते हैं, भक्ति में कीने हूँ कोटिन जतन अब कई काडे कौनु, भो मन मोहित रूप मिली पानी में को लौनु।
भक्ति अगर हो तो एक की हो। भक्ति में कृष्ण, नायिका कृष्ण के सौंदर्य से मोहित होकर के ये कह रही है, तल्लीन होकर के कह रही है कि मैं तो कृष्ण के रूप में, कृष्ण के सौंदर्य में डूब गई हूं, चाहे अब करोड़ों जतन कर ले। जो मनमोहन का कीने हूँ कोटिन जतन, अब कहीं काड़े कौन, अब मुझे कौन निकाल सकता है। कि कोई करोड़ों यत्न कर ले, प्रयत्न कर ले, मेरे मन में श्री कृष्ण का रूप लावण्य इतना बैठ गया कि कोई भी उसको अलग नहीं कर सकता। मेरा कृष्ण मन कृष्ण के मोहक रूप में इस प्रकार मिल गया कि जिस प्रकार पानी में नमक मिल जाता है। कहते हैं कि मो मन मोहन रूप मिली पानी में को लोन, पानी में अगर नमक डाल देते हैं तो उस नमक को कोई अलग नहीं कर सकता, करने का कोई उपाय नहीं है। कि जैसे पानी में मिले हुए नमक को करोड़ों उपाय करने पर भी वो अलग नहीं हो सकता, उसी प्रकार कृष्ण के जो कृष्ण का जो सौंदर्य है, कन्हैया का जो सौंदर्य है, कन्हैया का जो लावण्य रूप है, उससे मेरे मन को कोई हटा नहीं सकता। एकेश्वर भक्ति की बात कही है कि मैं तो कृष्ण की भक्ति में डूब गई हूं, मेरे मन को कृष्ण की भक्ति से कोई भी दूर नहीं कर सकता। कृष्ण की आसक्ति में डूबना, नायिका की आसक्ति एवं व्यवस्था का चित्रण बड़े ही ढंग से बिहारी ने किया है, चमत्कारी रूप से किया है, चमत्कार उत्पन्न किया है और दृष्टांत अलंकार के द्वारा इस दोहे को समझाया गया है। अनुप्रास तो है ही है, देखो अनुप्रास तो इनके दोहों में अपने आप आ जाता है और दृष्टांत दृष्टांत देख करके कि ऐसे होता है जैसे नमक और पानी को कोई अलग नहीं कर सकता, चाहे करोड़ों यत्न करे, प्रयत्न करे, उसी प्रकार जो मनमोहन के रूप पर मैं मोहित हो गई उसको कोई अलग नहीं कर सकता। बड़ा ही सुंदर ढंग से इसका वर्णन किया गया है। आगे फिर वीडियो में आपको विस्तार से इसकी व्याख्या दूसरी बताई जाएगी।